नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल, केम छो, कसे काय, केरो हाल है, केना छी अहाँ सब, कैसन वानी, how are you, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, दुरुस्त होंगे और आपका समय बहुत मज़े में बीत रहा होगा। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं मेष और वृष राशि वालों का राशिफल, क्योंकि चंद्रदेव जो हैं सो अभी मिथुन राशि में विराजमान रहेंगे तीन दिन तक, 21, 22 और 23 तक। इसका आपके राशि पर क्या प्रभाव पड़ेगा आज के इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं। कुछ बड़ा होने वाला है क्योंकि मेष राशि वालों के तीसरे भाव में चंद्रदेव विराजमान रहने वाले हैं तीन दिन तक, और वृष राशि वालों के दूसरे भाव में जो कि धन का घर है, धनवान बनने का भी योग बन रहा है, ऐसा लग रहा है। क्या क्या होने वाला है इन तीन दिनों में, आइए जानते हैं अपने सहयोगी मंजय ठाकुर की आवाज़ में मेष राशिफल और वृष राशिफल 21, 22 और 23 तारीख का।
दोस्तों, तीसरे भाव में मित्र बुध की राशि पर स्थित चंद्रमा के प्रभाव से जातक पराक्रम में वृद्धि होती हुई नजर आ रही है तथा उससे अपने भाई बहन का सुख मिलता है। चौथे घर का स्वामी होने के कारण चंद्रमा जातक को भूमि, भवन, वाहन आदि का काफी सुख मिलता हुआ नजर आ रहा है। सातवीं दृष्टि से मित्र गुरु की राशि से नवे भाव को देखने के कारण जातक धर्मात्मा, उदार, दानी, विद्वान, भाग्यवान तथा यशस्वी भी होगा। कुल मिलाकर इस ग्रह की स्थिति जातक जीवन में अनेक प्रकार को सफलताएं प्राप्त कराता है। तो दोस्तों, आइए इसे हम बारी-बारी से एक एक करके चर्चा करते हैं। सर्वप्रथम मस्तिष्क और बुद्धि की चर्चा करते हैं। ऐसा देखा जाता है कि इस जातक में मस्तिष्क और बुद्धि की स्थिति बहुत ही सुदृढ़, सुचारू ढंग से कार्यरत रहती है, जिससे उनका खूब ही अच्छा प्रभाव, रिजल्ट देखने को मिलता है। <clears throat> दोस्तों, दूसरा है धन और संपत्ति। तो जैसा कि हम इस राशि में देखे हैं, धन और संपत्ति की स्थिति बहुत ही अच्छी रहेगी। भाई बहन का सुख भी इन्हें बेहद मिलने वाला है।
माता से इन्हें स्नेह मिलेगा, भूमि में उत्तरोत्तर बढ़ोतरी होगी, भवन निर्माधीन निर्माणाधीन भवन को ये कार्यरत करेंगे, अर्थात माता भूमि और भवन से भी इन्हें सुचारू प्रोन्नति ही प्राप्त होने वाली है। पांचवा, संतान और विद्या। तो दोस्तों, संतान से इन्हें यथेष्ट सुख मिलने वाली है, अर्थात संतान इनकी आज्ञा का पालन करेंगे, संतान इनके अधीन रहेंगे, इनके अनुकूल बातें इनके संतान करेंगे और विद्या, विद्या का क्षेत्र भी इनका काफ़ी अग्रसर होगा, अग्रगणी होगा। कुल मिलाकर संतान और विद्या से भी इन्हें प्रोन्नति मिलने वाली है। दोस्तों, रोग और शत्रु, तो रोग और शत्रु से ये परे हैं। ऐसे जातकों के लोग रोग और शत्रु इन्हें इन दिनों इस समय में छू भी नहीं सकती। इनका प्रेम और वैवाहिक जीवन, प्रेम और वैवाहिक संबंध या दाम्पत्य संबंध, दाम्पत्य जीवन जो है बहुत ही सुखद, सुखमय रहने वाला है। ऋण और संकट, दोस्तों इन दिनों ऐसे जातक ऋण से और संकटों से बिल्कुल मुक्त हैं, क्योंकि हर तरफ से इन्हें खुशियां ही खुशियां आ रही है। खर्च या कर्ज कहीं से होने की कोई संभावनाएं नहीं है, इसलिए ये जातक ऋण और संकट से मुक्त हैं। धर्म के क्षेत्र में, धर्म में ये काफ़ी रुचि लेंगे। धर्म प्रवंचना में, धर्म के कार्यों में, धर्म कर्मकांडों में ये काफ़ी चहल पहल से भाग लेंगे, जिसके फलस्वरूप इनका भाग्य भी उसी रूप में, उसी अनुपात में चमकता हुआ नजर आ रहा है। पिता से, पिता से स्नेह इनका सामान्य सा रहेगा। व्यवसाय इनका बहुत ही अच्छा चलेगा। नौकरी की स्थिति सामान्य सी बनी रहेगी। आय और लाभ, दोस्तों आय के क्षेत्र में इनकी स्थिति चौमुखी, चौमुखी विकास पर होगी। इन्हें चारों ओर से आमदनी ही आमदनी आएगी और जिसके जरिए ये काफ़ी लाभान्वित होंगे, लाभ के रूप में लाभ के लिए अग्रसर होंगे। खर्च और हानि, खर्च के क्षेत्र में इनका स्थिति बहुत ही निम्नतम है, खर्च इनका नहीं के बराबर है, जिससे ये हानि का सामना करना नहीं पड़ सकता है। दोस्तों अब हम वृषभ राशि के बारे में जानेंगे कि 21, 22 और 23 जून का समय कैसा रहने वाला है।
दोस्तों, दूसरे भाव में मित्र बुध की राशि पर स्थित चतुर्थांश चंद्रमा के प्रभाव से जातक अपने पराक्रम द्वारा धनोपार्जन करता है तथा कुटुंब का सुख भी पाता है, परंतु भाई बहनों से सुख एवं पराक्रम में कुछ कमी बनी रहती है। सातवीं मित्र दृष्टि से अष्टम भाव को देखने के कारण जातकों की आयु तथा पुरातत्व का पूर्ण लाभ मिलेगा। ऐसी ग्रह स्थिति वाला जातक ऐश्वर्यपूर्ण जीवन व्यतीत करेंगे। दोस्तों, अब आइए इसके बारे में हम संक्षेप में एक एक करके चर्चा करते हैं। सबसे पहले मस्तिष्क और बुद्धि। दोस्तों, ऐसे जातक वाले व्यक्ति का इन दिनों इस समय में मस्तिष्क और बुद्धि की स्थिति सामान्य सी बनी हुई है। मस्तिष्क इनका सामान्य सा है, जिससे बुद्धि विवेक सामान्य रूप से कार्यरत है। धन और संपत्ति, धन का जो स्थिति है इन दिनों इन्हें धन सामान्य रूप से ही, निम्न रूप से ही आने की संभावना है। भाई बहन का सुख में कुछ कमी दिखता हुआ नजर आ रहा है। इन्हें माता से स्नेह मिलेगा। भूमि और भवन की स्थिति ज्यों का त्यों सामान्य बनी रहेगी। संतान से सुख मिलेगा। विद्या, विद्या के क्षेत्र में ये जस का तस रहेंगे। विद्या के क्षेत्र में न तो लाभ पाएंगे और न ही हानि, अर्थात विद्या का जो स्थान है सामान्य स्थिति में है। ऐसे जातक इन दिनों रोग से वंचित रहेंगे, शत्रु से वंचित रहेंगे। प्रेम और विवाह का संबंध इनका बहुत बढ़िया होने वाला है। ऋण और संकट, ऋण और संकट के क्षेत्र में इनके ऊपर थोड़ा बहुत ऋण आने की संभावना है, जिससे कुछ संकट के बादल भी घिरे हुए नजर आ रहे हैं। धर्म के क्षेत्र में ये काफी जोर शोर से भाग लेंगे। पिता, इन्हें पिता का स्नेह मिलेगा। व्यवसाय और नौकरी के क्षेत्र में ये सामान्य दिख रहे हैं। आय, आय इनका जो है न ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है और न ही कम।
खर्च, ये खर्च जो है अपने आय के अनुरूप ही करेंगे। इस प्रकार से इन्हें हानि का सामना करना नहीं पड़ेगा। दोस्तों, मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि मेरा यह वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें तथा आपको एक बार फिर से बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट में लिखें जय शंभू नारायण।
नमस्कार, आदाब, सलाम।